सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। जैसे कि आज सेट थ्री में सातवीं कक्षा का विज्ञान का पेपर था, जिसका सॉल्यूशन यूट्यूब के माध्यम से आपको मैं भेज रहा हूँ। पहला प्रश्न जो आपका आया था, एक सर्किट में फ्यूज फिक्स क्यों किया जाता है? इसका सही उत्तर था, उपकरणों को अत्यधिक करंट से बचाने के लिए, अर्थात अत्यधिक करंट से सुरक्षा। दूसरा प्रश्न था, तार से उत्पन्न उष्मा की मात्रा किन किन चीजों पर निर्भर करती है? तो ये इसका उत्तर आना था उपरोक्त सभी, तार के पदार्थ पर, तार की लंबाई पर, तार की मोटाई पर भी। हालांकि ये हायर क्लास का प्रश्न है। नंबर तीन, तीसरा प्रश्न था, एक चम्मच की आंतरिक सतह वो अवतल दर्पण की तरह कार्य करती है और बाहरी सतह जो होती है वो उत्तल दर्पण की तरह कार्य करती है। तो इसको याद करने का जो तरीका है वो ये है कि अवतल अर्थात धसा हुआ और उत्तल अर्थात उभरा हुआ। तो इसका उत्तर अवतल आएगा कि जो अंदर की सतह वो अवतल दर्पण की भांति और बाहर की उभरी हुई सतह उत्तल दर्पण की भांति। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन जल की कमी के लिए उत्तरदायी नहीं है? नहीं है इन्होंने पूछा है, तो भारी वर्षा जल की कमी के लिए उत्तरदायी नहीं है। ये आपके अभ्यास का प्रश्न है। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पांचवा जो प्रश्न है, आपने सत्य कथन को पहचानना है। तो इसका आएगा, प्रकाश की दिशा को एक दर्पण द्वारा परावर्तित करवाकर परिवर्तित किया जा सकता है, अर्थात उसे मोड़ा जा सकता है। उसके बाद छठा प्रश्न आ जाइए, विद्युत परिपथ में विद्युत फ्यूज के स्थान पर आजकल प्रयुक्त होने वाले उपकरण का नाम बताइए। तो इसका उत्तर आएगा एमसीबी, और इसे हिंदी में कहते हैं लघु परिपथ विच्छेदक। कई बार जब बहुत ज़्यादा करंट की मात्रा परिपथ में बढ़ जाती है तो एमसीबी जो होती है उसका स्विच अपने आप गिर जाता है। तो इससे आपको फ्यूज़ में जो तार है उसमें पिघलती है, तो उससे फ्यूज़ में तार आपको दोबारा लगानी पड़ती है, जबकि एमसीबी में ऐसा नहीं होता। सातवां प्रश्न, चुंबक बनाने के लिए विद्युत प्रवाह का उपयोग किया जा सकता है, यह कथन सत्य है या असत्य है? यह सत्य है, क्योंकि विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव होता है, बहती हुई विद्युत द्वारा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है। एक प्रिज्म, आठवां प्रश्न है, एक प्रिज्म सफेद प्रकाश को कितने रंगों में विभक्त करता है? तो इसका सही उत्तर आएगा सात रंगों में। और जो आपको वर्णक्रम स्पेक्ट्रम सात रंगों का प्राप्त होता है वो विबग्योर होता है, जिसमें वी का मतलब है वायलेट, आई का मतलब इंडिगो, अर्थात जामुनी, B blue, G green, Y yellow, O orange, R red. तो ये विबग्योर नीचे से ऊपर की तरफ़ होते हैं, अर्थात वायलेट कलर नीचे होता है और रेड कलर आपका ऊपर होता है। इस प्रक्रिया को विक्षेपण भी कहते हैं। नवा प्रश्न आ जाइए। यह प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता वह क्या कहलाता है? उसे हम आभासी प्रतिबिंब या काल्पनिक प्रतिबिंब कहते हैं और ये ज्यादातर दर्पण के पीछे बनते हैं। ऑटोमोबाइल में साइड मिरर के रूप में उपयोग किए जाने वाला दर्पण कौन सा होता है? ये दसवां प्रश्न है। तो हम पश्च दृश्य दर्पण के रूप में जो है ड्राइवर उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं, क्योंकि इसका दृष्टि क्षेत्र ज्यादा होता है, प्रतिबिंब छोटे, आभासी तथा सीधे बनते हैं। ग्यारहवां प्रश्न, अवतल लेंस द्वारा बनाई गई छवि हमेशा कैसी होती है? आभासी, सीधी तथा छोटे आकार की। बारहवां प्रश्न है, भूजल कैसे कम हो रहा है? तो इसके देखिए, भूजल की कमी का आ, मतलब है हम उसका बहुत ज़्यादा दोहन कर रहे हैं और उसकी पूर्ति नहीं हो रही। तो इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं जो संभव कारण हैं? नंबर एक, जनसंख्या में वृद्धि। नंबर दो, औद्योगिकरण। नंबर तीन, बढ़ते कृषि क्रियाकलाप। नंबर चार, वनोन्मूलन अर्थात जंगलों का कटना। नंबर पाँच, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट की अनुपलब्धता, मतलब जितना पानी हम नालियों में बहा रहे हैं उसको हम रिसाइकलिंग नहीं कर पा रहे हैं। छठा, जल के अवस्तरण हेतु कच्ची जगह का न होना। आजकल सारी जगह पक्की हो चुकी है जिससे बरसात का पानी नीचे जमीन में नहीं जा पा रहा। और सातवां कारण, जल संरक्षण की तरफ ध्यान न देना, यह भी एक बहुत बड़ा कारण है। अन्य कारण भी हो सकते हैं, विद्यार्थी अपनी सोच समझ से इन कारणों को बढ़ा सकते हैं। तेरहवां प्रश्न जो था कि दैनिक जीवन में अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के उपयोगी की सूची बनाइए। हम अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं? टॉर्च, सर्च लाइट और जो गाड़ियों के हेडलाइट्स होती है उसके अंदर जो है अवतल दर्पण का इस्तेमाल होता है शक्तिशाली समांतर प्रकाश पुंज को प्राप्त करने के लिए। दूसरा, जो नाई बार्बर होता है वो बाल काटने में, हजामत करने में जो है इसका इस्तेमाल करता है। तीसरा है दंत विशेषज्ञ द्वारा दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए, और हमारी आंख में भी अगर कुछ चीज गिर जाती है तो उसको देखने के लिए भी हम कई बार अवतल दर्पण का इस्तेमाल करते हैं, डॉक्टर लोग जो होते हैं। और चौथा, सौर भट्टी व सौर कुकर के अंदर भी अवतल दर्पण का इस्तेमाल होता है। उत्तल दर्पण का उपयोग हम सभी जानते हैं कि पश्च दृश्य दर्पण के रूप में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, साइड मिरर के रूप में, क्योंकि इससे बनने वाले प्रतिबिंब सीधे, आभासी व छोटे होते हैं। साथ ही जो इसका परावर्तक पृष्ठ होता है वो उभरा होने के कारण जो दृष्टि क्षेत्र होता है इसका बहुत ज्यादा होता है, ये पीछे की सारी चीज को कवर कर लेता है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था चौदहवां, जिसमें विद्यार्थी इसको अटेम्प्ट नहीं कर पाते, तो वो था विद्युत घंटी की प्रक्रिया का वर्णन करें। तो विद्युत घंटी की प्रक्रिया का वर्णन करने के लिए आपको सबसे पहले इसका चित्र जो है बनाना आना चाहिए। तो ये आपका जो चित्र है, आप जो है रंगों का इस्तेमाल कर सकते हैं, यदि रंग नहीं है तो आप पेंसिल से भी इसको बना सकते हैं। तो हम इसकी संरचना के बारे में पढ़ते हैं, साथ साथ संरचना पढ़ेंगे और साथ साथ इसका चित्र भी आपके सामने है। जो विद्युत घंटी के विद्युत परिपथ का चित्र दर्शाया गया है, जिसमें लोहे के टुकड़े पर तांबे के तार की कुंडली लिपटी होती है। विद्युत चुंबक के निकट लोहे की एक पत्ती लगी होती है, जिसके एक सिरे से हथौड़ा जुड़ा होता है। ये देखिए, लोहे की पत्ती के समीप एक संपर्क पेच होता है। जब लोहे की पत्ती इस पेच के संपर्क में आती है तो विद्युत परिपथ पूरा हो जाता है तथा कुंडली से विद्युत धारा प्रवाहित होती है। अब हम इसकी कार्यविधि देखते हैं कि ये कैसे कार्य करती है। विद्युत धारा प्रवाहित होने पर कुंडली विद्युत चुंबक बन जाती है। लोहे की पत्ती कुंडली की ओर आकर्षित होती है, अर्थात खींचती है। इस प्रक्रिया में पत्ती के सिरे से जुड़ा हथौड़ा घंटी से टकराता है और ध्वनि उत्पन्न करता है। परंतु जैसे ही विद्युत चुंबक लोहे की पत्ती को अपनी ओर खींचता है तो परिपथ को भी तोड़ देता है। कुंडली से विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त हो जाता है और वह विद्युत चुंबक नहीं रहती है। लोहे की पत्ती आकर्षित नहीं होने की वजह से अपनी मूल स्थिति में वापस आ जाती है और पेच से पुनः संपर्क स्थापित करती है। परिपथ फिर से पूरा हो जाता है। कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होने से वह विद्युत चुंबक बनकर पत्ती को पुनः खींचती है। हथौड़ा पुनः घंटी को टक्कर मारकर ध्वनि उत्पन्न करता है। यह प्रक्रिया शीघ्रता से बार बार दोहराई जाती है और घंटी बजती रहती है। ये थोड़ा कठिन प्रश्न था, लेकिन अगर आप अभ्यास करेंगे तो इसको बड़ी आसानी से आप लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से ये आपका विज्ञान का पेपर था, जिसका सॉल्यूशन आपको यूट्यूब के माध्यम से उपलब्ध करवाया गया है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।